तो वेलकम फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है KAAVYA CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हमने एक्सरसाइज 11 कंप्लीट कर ली थी और हम सीख रहे थे कृति देव में हिंदी टाइपिंग करना। और हमारी जो एक्सरसाइज पिछली थी उस पर आपका अच्छा प्यार मिला, उसी को देखते हुए अगली एक्सरसाइज आपके सामने पेश है। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली जो बातें हैं वो आपको सबसे पहले फ़ॉन्ट वाली ध्यान रखनी है। जो फ़ॉन्ट आप लेके चल रहे हो वही फ़ॉन्ट आप रखिए। उसके बाद में आपको अगर यहाँ पर लग रहा है कि डीएक्टिवेट बैक स्पेस है उसको आप वन वर्ड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अभी यूज़ होने जा रही है शिफ्ट की। और शिफ्ट के बारे में आप सब जानते हो, मैं एक बार आपको बता देता हूँ। यहाँ पर हमारा जो कीबोर्ड है उसका हमें क्या है, दो पार्ट होते हैं, एक तो लेफ्ट और राइट हैंड से हम करते हैं, वो दोनों पार्ट आप सबको पता है। तो हमारा जो ए पार्ट है और बी पार्ट है उसमें जो हम टाइपिंग करते हैं उसमें उल्टा शिफ्ट काम में लेना होता है। मतलब अगर ए पार्ट की तरफ से कोई भी अक्षर type हो रहा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर अभी अभी हमें क्या है यहाँ पे आधा थ लिखना है या फिर और कोई अक्षर यहाँ पे यूज़ करना है, तो उस टाइम आप क्या करोगे, शिफ्ट की है वो यूज़ करनी है आपको ये। और ये आप अच्छे से जानते हो कि अगर आप लेफ्ट हैंड से लिख रहे हो तो राइट हैंड आपका फ्री होता है, उस टाइम आपको शिफ्ट की यूज़ करनी है और राइट हैंड में ये सबसे छोटी वाली फिंगर है ये यूज़ करनी है, क्योंकि ये फ्री रहती है तभी हमारी क्या है स्पीड बनती है। इसी तरीके से मान लीजिए बी पार्ट में हम राइट की तरफ कुछ भी अक्षर लिख रहे हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर श्रेय लिखना है हमें या ग लिखना है या आधा स लिखना है, तो उस टाइम हमारा जो राइट हैंड है वो तो बिजी रहेगा और जो लेफ्ट हैंड है वो फ्री रहता है, तो यहाँ पर शिफ्ट ये की हमें यूज़ करनी होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर विशेषकर। अगर आप पहली बार type कर रहे हो तो एक बार आप फिंगर पोजीशन है उसको सेट कीजिए, धीरे धीरे type कीजिए, उसके बाद में आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो। तो अब हम इसको क्या करते हैं, अभी एक्सरसाइज को आपको करके दिखाते हैं और देखते हैं कि हमारी स्पीड पहली बार में क्या आ रही है। जैसा मैंने बताया है वैसे ही आपको type करना है और कुछ दिमाग नहीं लगाना इसमें। तो अब हम इसको type कर रहे हैं और यहाँ पर हमारी जो मिडल रो होती है, जो बीच वाली रो, वो यूज़ हो रही है और शिफ्ट हमें यूज़ करनी पड़ रही है राइट और लेफ्ट दोनों तरफ से। और जो हैंड पोजीशन मैंने आपको बताई है उसी तरीके से आपको type करना है। ऐसा ना हो कि आप शिफ्ट उसी हैंड से यूज़ करें, क्योंकि हमें स्पीड बनानी है, एक बार ही type नहीं करना है हमें। तो जब हम इसको पहली बार करें हैं तो हमें थोड़ा ऐसा लगेगा कि हमारी स्पीड है वो डाउन आ सकती है, एक्यूरेसी है वो भी डाउन आ सकती है, लेकिन आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि जो पीछे वाली एक्सरसाइज हमने की है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, इसको अगर दो चार बार एक्स्ट्रा कर लोगे तो उनके बराबर ही हमारी स्पीड आ जाएगी। और जो छोटी फिंगर है उसको आप थोड़ा घुमा के इस तरीके से रखें कि वो शिफ्ट पे जाए, एंटर पे जाए, बैक स्पेस पे जाए। इसी तरीके से आप टेप बटन है, कैप्स लॉक है, शिफ्ट है, कंट्रोल है, वहाँ तक आपकी फिंगर जानी चाहिए। तो आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, पहली बार में या दूसरी बार में गलतियाँ होना एक नॉर्मल सी बात है, लेकिन आपको घबराना नहीं है। यहाँ पर जो अभी हमारी स्पीड आई है उसको हम देख लेते हैं। हमारी जो स्पीड आई है वो 54 की आई है, ये 44 की आई है और टाइम हमने लिया है एक मिनट चार सेकंड का और एक्यूरेसी है छियानवे पॉइंट छः सात। यहाँ पर इसको हम नोट करते हैं, जैसे हमने पिछली एक्सरसाइज में किया था सेम उसी तरीके से हमें नोट करना है और कोई चेंजिंग नहीं है। आपको प्रैक्टिस है वो ही सफल बना सकती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। मैं इसको दो बार करके दिखाऊंगा आपको। अभी हमारी जो स्पीड आई है वो हम नोट कर लेते हैं और जो टाइम हमने स्पेंड किया है वो भी नोट कर लेते हैं। कुछ स्टूडेंट ये बोल रहे हैं कि सर जो पीछे आपने एक्सरसाइज करवाई है उनमें हमारी स्पीड है वो ग्रोथ नहीं हो रही है, तो उसके लिए मैंने पहले ही बता दिया कि आप ईमानदारी से तीस बार उसको कीजिए और तीस बार आप जब भी करते हो तो इस तरीके से आप उसका नोट बनाइए या फिर एम एस वर्ड में फाइल बनाइए, हमारे साथ शेयर कीजिए कि सर हमारी स्पीड नहीं बढ़ रही है, लेकिन करना ईमानदारी से है। आप अगर बीच में मतलब बहुत सारा टाइम ले लेते हैं या फिर आप दो या तीन दिन मतलब बीच में ब्रेक ले लिया उसके बाद में दोबारा करने लगते हो तो इसका कोई मतलब नहीं रहता है। एक साथ ही आपको तीस बार करनी है एक्सरसाइज, तभी हम इसका रिजल्ट बढ़िया तरीके से ले सकते हैं। तो एक बार फिर वही रूल रहेंगे हमारे और इसको दोबारा type करके देखते हैं कि एक्सरसाइज बारह में हमारी कितनी स्पीड सेकंड टाइम में आती है। और बाकी फिंगर पोजीशन वही रखनी है आपको, सिर्फ शिफ्ट के साथ जब आप यूज़ करते हो तो उस टाइम आपको ध्यान रखना है छोटी फिंगर लेफ्ट और राइट वाली। तो इसको दोबारा type करते हैं हम और देखते हैं कि हमारी स्पीड क्या आती है। और आप किसी भी कंपटीशन की जिसकी तैयारी कर रहे हैं उसमें जो रूल होते हैं कि बैक स्पेस अलाउड नहीं है या बैक स्पेस अलाउ है, उसी तरीके से type कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैं वन वर्ड वाला इसलिए रख रहा हूँ कि शिफ्ट यूज़ हो रही है तो गलतियाँ होना आम बात है, उनको सुधार कर सके साथ साथ में। और कुछ स्टूडेंट ये सोचते हैं कि एल्ट कोड वाला वो सिस्टम यहाँ पर जो शिफ्ट के साथ यूज़ होने वाले अक्षर है, जो शिफ्ट के द्वारा आप अक्षर बनाए जा सकते हैं, वो सारे शिफ्ट में ही यूज़ होंगे। एल्ट वाले अलग होते हैं, वो हमें अलग से याद रखने पड़ते हैं। तो यहाँ पर जो भी type हो रहा है वो शिफ्ट के साथ वाले बटन है वो दिए गए हैं इस एक्सरसाइज में, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रैक्टिस कर सकें। तो सेकेंड टाइम में हम देख रहे हैं कि जो हमारी typing है उसके अंदर थोड़ा सुधार आ रहा है, क्योंकि बार बार करने से सुधार आता है। प्रैक्टिस करने पे ही आपको पता है कि हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं, चाहे वो कोई भी कार्य हो, चाहे typing का हो, चाहे अनदर कार्य हो। तो यहाँ पर हमने सेकंड टाइम जब देखा है तो हमारी जो स्पीड आई है वो 45 की आई है और जो एक्यूरेसी है वो 100 परसेंट आई है। ये यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि 100 परसेंट एक्यूरेसी आई है, यानी एकदम सही से type किया गया है। तो यहाँ पर टाइम है वो एक मिनट फाइव सेकेंड का लगा है। इसको भी हम नोट करते हैं और आकलन करके देखते हैं कि इसमें और जब हमने पहले type किया था उसमें क्या अंतर आया है हमारा। तो यहाँ पर जो सेकेंड टाइम स्पीड आई है वो हमारी 45।
और टाइम हमने शायद एक मिनट पाँच सेकंड लिया था और एक्यूरेसी है वो हमारी सौ परसेंट है। तो यहाँ पर सीखने को हमें क्या मिलेगा, देखिए सीखने के लिए हमें ये मिल रहा है कि सेकंड टाइम में हमारी स्पीड तो इंक्रीज हो गई, टाइम हमने एक सेकंड ज़्यादा लिया, एक्यूरेसी सौ परसेंट आई है। तो third time, fourth time, fifth time, इस तरीके से लगातार आप तीस बार इसको कीजिए और उसके बाद में आप देखिए कि आपकी स्पीड क्या आ रही है और एक्यूरेसी क्या आ रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको तीस बार ईमानदारी से करना है। हमने ये चैलेंज आपको दिया हुआ है कि कोई भी एक्सरसाइज हो उसको आप तीस बार कीजिए, उसके बाद में आप देखिए कि स्पीड बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है। और एक दो बार आप type करके ये सोचते हो कि पैराग्राफ की तरफ चलते हैं, वहाँ पर देखते हैं हमारी मेन एग्जाम में कितनी स्पीड आएगी, तो वहाँ पर आपको कोई स्पीड नहीं मिलने वाली है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसकी typing की प्रैक्टिस कीजिए, जितना हो सके उतना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और एक साथ करने की कोशिश करें, क्योंकि बीच में ब्रेक देने से हमारी फिंगर पोजीशन है वो थोड़ा क्या है चेंज हो जाती है और स्पीड कम आती है। तो फिर एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।